Hello everyone, welcome to our channel. आज के वीडियो में हम सीखेंगे ट्रेंडिंग Pleated blouse बनाना, वो भी सिर्फ एक मीटर कपड़े में। इससे पहले भी मैंने Pleated blouse की कटिंग स्टिचिंग आप सभी के साथ शेयर की है। अगर आपने नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो इसे बनाने के लिए मेन फैब्रिक मेरा एक मीटर है और ये मेरा अस्तर है। हम सिर्फ फ्रंट पार्ट की मार्किंग देखने वाले हैं इस वीडियो में, लेकिन मैं आपको बताऊंगी कि मैंने बैक वगैरह कैसे बनाया है। तो ये मैंने अस्तर पर फ्रंट पार्ट की बेसिक मार्किंग की है, लेकिन मैं आपको मेजर करके दिखा देती हूँ मैंने कितना क्या लिया हुआ है। सबसे पहले आती है लेंथ। तो ये बेल्ट वाला ब्लाउज रहेगा, तो जितनी भी आपको लेंथ तैयार चाहिए ना, उसमें आप डेढ़ से दो प्लस कर लेना। मुझे पंद्रह तैयार चाहिए तो मैंने साढ़े सोलह लिया, बिगिनर है तो दो प्लस करना। उसके बाद शोल्डर मैंने पौने छः इंच लिए हुए हैं, फाइव पॉइंट सेवन फाइव। शोल्डर और आर्म होल आपका बैक नेक की लेंथ के ऊपर डिपेंड रहेगा। टोटल गले की चौड़ाई मैंने 2.5 ली है, यानी ढाई इंच, और आर्म होल मैंने लिए हैं सवा छः इंच, शोल्डर से हाफ इंच ज़्यादा। और गले की लंबाई फ्रंट की मैंने सात इंच ली है, सेवन इंच। चेस्ट हमारा 34 है, तो फोर्थ का फोर्थ पार्ट मैंने किया है तो साढ़े आठ आया, प्लस डेढ़ इंच मैंने सिलाई मार्जिन लेकर मार्क किया है। अब डार्ट डिस्टेंस के लिए सीने का दसवां हिस्सा लेकर 3.4 पर मार्क करेंगे, चेस्ट डिवाइडेड 10 करके। फिर ऊपर से बस्ट पॉइंट का मार्क करेंगे, बस्ट पॉइंट 10 है तो हम हाफ इंच प्लस करके साढ़े दस पर मार्क करेंगे। डार्ट की चौड़ाई मैंने टोटल डेढ़ इंच ली है, हाफ इंच इस साइड से, एक इंच इस साइड से, और शेप लगा दिया है नॉर्मली। अब हम कटिंग कर देंगे बेल्ट की, और बेल्ट की कटिंग आपको मेन फैब्रिक पर करना है। और हम यहाँ डार्ट की जो कटिंग है वो अंदर अंदर कर रहे हैं मार्जिन को लेते हुए। आपको मेन पर कटिंग नहीं करना है डार्ट की। आर्म होल कट कर लिया है और नेक की भी हम कटिंग कर देंगे। अभी आपको मेन फैब्रिक पर कटिंग नहीं करना है ब्लाउज की। ये जो मेन फैब्रिक है मैंने वन मीटर लिया हुआ है। अब हम डार्ट्स को स्टिच कर लेंगे। डार्ट्स आपको सिर्फ अस्तर में ही लगाना है, मेन फैब्रिक में नहीं लगाना है। तो इस तरह से मैंने दोनों डार्ट्स को स्टिच कर दिया है। डार्ट स्टिच करने के बाद हमें मेन फैब्रिक लेना है, इसे ओपन करना है और इसका सेंटर मार्क करना है चौड़ाई में, ठीक है। अगर आप ज़्यादा लंबा कपड़ा ले रहे हो तो आप लंबाई में भी मार्क कर सकते हो, डेढ़ मीटर तक ले रहे हो तो। तो ये चौड़ाई है कपड़े की, तो यहाँ पर मैं सेंटर मार्क कर लूंगी। इस तरह से पूरी एक लाइन बना दूंगी सेंटर मार्क करते हुए, कपड़े का बीच में हमने मार्क कर लिया। अब इसके ऊपर अस्तर के कपड़े को रखेंगे, सीधी साइड अंदर की तरफ रखी है मैंने, और इसका भी सेंटर मार्क करेंगे और इस तरह से दोनों के सेंटर को मिलाते हुए सेट कर देंगे पिनअप लगाकर, दोनों शोल्डर में, दोनों शोल्डर पर और सेंटर में हमने पिनअप लगा दी है। अब हम इसे स्टिच करेंगे हाफ हाफ इंच का सिलाई मार्जिन लेते हुए। आपको पिनअप जरूर कर लेना है दोनों शोल्डर और नेक पर, ताकि ये इजीली सेट हो जाए। और इस तरह से हमने हाफ हाफ इंच का मार्जिन लेकर स्टिच लगा दी है। अब हम नेक को कट कर देंगे पिंस निकाल कर।
अब नेक को कटिंग करने के बाद हमें छोटे छोटे से नोचेस लगाना है, कट लगा देना है पूरे गले में ताकि ये अच्छे से टर्न हो जाए। अब इसे पलटेंगे और अस्तर पर एक सिलाई लगाएँगे। जो हमने पहले सिलाई लगाई उसका झुकाव अस्तर की तरफ़ कर कर एक स्टिच मार देंगे ताकि ये अच्छे से टर्न हो जाए। अब हम इसे पलट देंगे उल्टी साइड और एक मेन स्टिच लगा देंगे। आप चाहे तो इसमें बुकरम भी पेस्ट करके नेक को तैयार कर सकते हैं अगर आपका कपड़ा पतला है तो। नेक तैयार करने के बाद अगर आप बिगनर है तो आप इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो कीजिएगा। आप इसे उल्टा कर लीजिएगा और आर्म होल की जगह आपको चौक से मार्किंग कर लेना है। फिर इसे डैप डैप कर लेना है। दोनों साइड आर्म होल में ऐसा ही करना है। फिर इसे सीधा कर लीजिएगा तो आपको आर्म होल की मार्किंग इजीली दिखेगी। फिर इसे डार्क कर लीजिएगा दोनों साइड तो आपको प्लेट बनाने में आसानी होगी। अब इस तरह से एक एक प्लेट को उठाना है आपको और सेट करते जाना है। तो आपको एक गाइडलाइन मिल जाएगी आर्म होल की जगह। तो आप इस ट्रिक को फॉलो कर सकते हैं। और प्लेट्स को हमें पिनअप से सेट करते जाना है, पिंस लगाते जाना है इस तरह से। ऐसे ही सेकंड प्लेट उठाएँगे और इसे भी पिनअप से सेट करेंगे। चार से पाँच प्लेट हम बनाएँगे, आप ज़्यादा भी बना सकते हैं, पर चार से पाँच काफ़ी रहेगी। ऐसे ही आपको चौड़ी चौड़ी प्लेट्स लेते जाना है और पिनअप से सेट करते जाना है। प्लेट का साइज़ इक्वल रखिएगा, ज़्यादा कम ना हो, इस बात का ध्यान रहे। इससे पहले जो मैंने Pleated blouse की कटिंग स्टिचिंग आप सभी के साथ शेयर की है ना, उसमें मैंने पूरा आपको इंच बाय इंच बताया कितने इंच के गैप पे प्लेट बनाना है तो आप वीडियो ज़रूर देख लेना अगर आप बिगनर हो तो। तो इस तरह से हमने तीसरी प्लेट भी बना दी है। हम चार प्लेट लगाएँगे, आप यहाँ पर पाँच प्लेट तक लगा सकते हैं, लेकिन ध्यान रहे फिटिंग जो है उससे थोड़ी सी दूर आपकी प्लेट होनी चाहिए। ये चौथी प्लेट भी हमने इसी तरह से बना लेना है और पिनअप से सेट कर देना है। पिनअप ज़रूर लगाए और अगर आपका कपड़ा यहाँ पर पतला है तो आप प्रेस से प्लेट्स को सेट भी कर सकते हैं। अब सेम ऐसे ही इस साइड भी हम प्लेट्स बनाएँगे, जैसे हमने इस साइड बनाई है चारों प्लेट्स। और ये जो ब्लाउज़ है, मैंने जो साड़ी के साथ ब्लाउज़ आता है ना, उसी से तैयार किया है। थोड़ा सा जुगाड़ लगाना पड़ेगा आपको, कपड़ा तो कम रहता है। अगर आप नॉर्मली इस ब्लाउज़ को बिना जुगाड़ के बनाना चाहते हैं तो आप डेढ़ मीटर कपड़ा लेना, क्योंकि थोड़ी सी अगर आप बिगनर है तो आपको दिक्कत तो आएगी इसे बनाने में, ठीक है। मुझे ये साड़ी के साथ जितना कपड़ा मिला है उसी में मैंने इसे बनाकर तैयार किया है। बैक कैसे बनाया, स्लीव्स कैसे निकाली है, ये सारा कुछ मैं आगे एक और वीडियो आएगा उसमें बता दूँगी कि मैंने बैक कैसे निकाला। तो इसी तरह से सेम हमने चारों प्लेट्स इस साइड भी लगा दी है, जैसे उस साइड हमने बनाई थी। आर्म होल की मार्किंग से आपको पता चल जाएगा कि स्टार्टिंग कहाँ से हुई है। अब मैंने इसे पलट दिया है और आप यहाँ पर चाहे तो पिनअप भी कर सकते हैं फिटिंग की जगह, ये इस तरह से पिनअप कर लेंगे और पूरा इसे स्टिच कर लेंगे। मेन फैब्रिक जो है ना उसे अस्तर के साथ आपको स्टिच कर देना है अब।
लेकिन ध्यान रखिएगा, पिन से सुई ना टूट जाए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और इस तरह से पूरा मैं इस आर्म होल तक स्टिच कर दूँगी। तो मैंने कर दिया है। अब एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम कट कर देंगे, जितना भी एक्स्ट्रा कपड़ा है हमारा। तो इस तरह से पूरा एक्स्ट्रा फैब्रिक मैंने कट कर दिया है। अब अब मैं इसमें लेस लगा रही हूँ, आप चाहे तो पाइपिंग भी लगा सकते हैं। तो ये इस तरह से मैंने लेस ली है गंगूरे वाली और इसे स्टिच कर दूँगी मैं इस तरह से रखकर। आप चाहे तो पहले बेल्ट को एक साइड से ज्वाइन कर ले, फिर लेस लगाए। तो लेस हमारी लग चुकी है। अब बेल्ट को मैंने मेन फैब्रिक के साथ भी कट कर लिया है। मेन फैब्रिक की राइट साइड को अंदर रखकर बेल्ट को एक साइड से स्टिच करेंगे, हाफ हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए। इस तरह से एक साइड से स्टिच करने के बाद इसे ओपन करके अस्तर की साइड एक और सिलाई लगाएँगे। इस तरह से ये इजीली टर्न हो जाएगा। अब ब्लाउज को उल्टा करेंगे और उस पर अस्तर वाली साइड को रखेंगे, सीधी साइड अंदर की ओर है और हाफ हाफ इंच का मार्जिन लेकर स्टिच लगा देंगे। अब स्टिच करने के बाद इसे टर्न करेंगे तो ये इस तरह से आ जाएगा। अब यहाँ पर बेल्ट की फिनिशिंग की सिलाई नीचे की ओर लगा लेंगे, टॉप स्टिच। अब मेन फैब्रिक को हाफ हाफ इंच फोल्ड करते हुए इस तरह से स्टिच कर देंगे बेल्ट पर। मेन फैब्रिक को अंदर की ओर फोल्ड करना है, ध्यान रखना है लेस हाइट ना हो और बिल्कुल आराम आराम से आपको स्टिच कर देना है। इस तरह से पूरा हम हाफ हाफ इंच का फोल्ड करते हुए बेल्ट को ब्लाउज के साथ स्टिच कर देंगे। तो ये हमारा फ्रंट पार्ट पूरा रेडी हो गया है, देख सकते हैं आप। इसका बैक और स्लीव्स कैसे निकालना है इसी फैब्रिक में से, जो कि साड़ी के साथ हमें मिला है उतने कपड़े में से। तो इसका मैं अगला वीडियो बना दूँगी जिसमें मैं बैक और स्लीव्स कैसे निकाली है ये क्लियर कर दूँगी। और ये डिज़ाइन अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thanks for watching guys.